Hello everyone, good afternoon. तो आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Our Clothes के बारे में। ये Chapter7 है, class 4 का वीडियो है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So from here we have to start our chapter. Listen me carefully all of you, okay. Different types of fibres are use to make different kinds of cloth. यहाँ पे क्या बोल रहा है कि अलग अलग तरह का फाइबर्स यूज़ किया जाता है अलग अलग clothes बनाने के लिए, ठीक है। फाइबर्स कहने का मतलब कि धागा होता है, ठीक है। अब यहाँ फाइबर से फैब्रिक कैसे बनता है, मतलब कि धागा से कपड़ा में कैसे बुनाई होता है, उसके बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, ओके ना। और कपड़ा से, फैब्रिक से फिर clothes कैसे बनता है, तो, तो आपको पता है, आप कपड़ा खरीदते हो उसके बाद फिर उसको सिलवाते हो तो clothes बन जाता है आपको पहनने वाला, ठीक है। तो अब चलिए यहाँ पे देखते हैं हम लोग क्या क्या दिया हुआ है। This thread like structure are made up of fibre. देखो फाइबर से क्या बनता है, जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, अभी धागा बोले ना फाइबर का मतलब, तो वो फाइबर हमको कहाँ से आता है, प्लांट से आता है, ओके। तो उसी तरह से क्या होता है, यहाँ पे अलग-अलग जो फाइबर्स होते हैं ना, फाइबर से कैसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बनाया जाता है, सारा कुछ इसमें हम लोग देखने वाले हैं। This fibres are woven और knitted form to form fabric. देखो ये जो फाइबर्स होते हैं जो आते हैं कॉटन से आते हैं, कुछ प्लांट से भी आते हैं, ठीक है, या तो फिर ह्यूमन, नेचुरली होते हैं और अननेचुरली होते हैं। कहने का मतलब कि कुछ प्राकृतिक होता है और कुछ मैन मेड मटेरियल्स होते हैं। तो वो सब जो फाइबर्स होते हैं, फाइबर से कैसे धागा बनता है उसको वुवन करके और नाइटेड करके। अब हम लोग सारा देखेंगे वन बाई वन करके। Clothes are made up made up of fabric. Cloth किससे बनता है, फैब्रिक से बनता है। कपड़ा, फैब्रिक मतलब कपड़ा होता है। और यहाँ पे अलग-अलग प्रोसेस होता है जो कि अभी हम लोग देखेंगे। फर्स्ट हमारा क्या है, स्पिनिंग। स्पिनिंग क्या होता है इसके बारे में अभी हम लोग समझेंगे। The process of twisting fibres to make a yarn, वो प्रोसेस जिसके थ्रू क्या ट्विस्ट किया जाता है, जैसे कि इस तरह से ट्विस्ट किया जाता है, मोड़ा जाता है, ठीक है, गोल गोल घुमाकर, ठीक है, फाइबर्स को, उससे क्या बनाता है, यान बनता है। यान मतलब धागा होता है, ठीक है। ट्विस्ट कर करके देखो धागा बनाता है। और धागा बनाने के बाद क्या होता है ना, उसी को इसी यही प्रोसेस को हम लोग यहाँ स्पिनिंग बोलते हैं। तो स्पिनिंग का ये आपका क्या है, डिफिनेशन हुआ, the process of twisting fibre to make a yarn. वो प्रोसेस जो फाइबर्स को ट्विस्ट करके यान बनाने का प्रोसेस, उसी को स्पिनिंग बोलते हैं। जैसे कि कॉटन बॉल्स, ठीक है, कॉटन बॉल्स कहाँ से होता है, कॉटन का जो कपड़ा हम लोग पहनते हैं ना, वो प्लांट से हमको आता है। उसका एक कॉटन बॉल्स होता है जो कि प्लांट से लोग तोड़ कर उसको लाते हैं, ठीक है, कॉटन प्लांट से, और उसको कन्वर्ट करते हैं यान में। यान में मतलब धागा में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। कॉटन हमारा फाइबर्स हुआ और उसको फिर लाकर लाकर उसको क्या बना देते हैं, यान बना देते हैं। किसके थ्रू, स्पिनिंग के थ्रू। स्पिनिंग के थ्रू यान बनाते हैं। अब धागा बन गया। अब धागा को क्या किया जाता है, it is either done by using spinning wheels, या तो इसको ये स्पिनिंग व्हील इसको बोला जाता है, स्पिनिंग व्हील जैसे चरखा को बोलते हैं, या तो फिर मशीन भी आ गया है, मशीन के थ्रू भी करते हैं। और इससे धागा बनाकर, फिर धागा बनाने के बाद उसको धागा को कपड़ा में कन्वर्ट किया जाता है। अब वीविंग क्या है, वीविंग यहाँ पे क्या होता है, देखो वीविंग का समझना अच्छे से। It is method by which cloth is made by criss crossing thread together. अब यहाँ पे क्या बोले कि ये मेथड है जिसके थ्रू जो क्लोथ होते हैं ना, कपड़ा जो होते हैं, आ, वो बनाया जाता है क्रिस क्रॉसिंग करके, मतलब कि इधर उधर इधर उधर मोड़ कर ये मशीन आपको दिख रहा है ना, धागा को इसमें लगा दिया जाता है और पूरी तरह से मोड़ा जाता है, ठीक है, मोड़ कर। इसका एक हमें स्पेशल वीडियो भी बनाया, हम लिंक में दे देंगे आपको ताकि अच्छे से समझ में आ जाए वीडियो के थ्रू, ठीक है। एक साथ सब जमा कर कर एक साथ लगा कर उससे फिर कपड़ा बनाया जाता है। The yarn thus produce are woven into fabric. जो यार्न होते हैं, धागा होते हैं, उसको आ, उसको किस चीज़ में प्रोड्यूस कर दिया जाता है, वो बिन बुन कर, ठीक है, फैब्रिक में, फैब्रिक में कन्वर्ट कर दिया जाता है मशीन से, ठीक है, जिसको लूम बोलते हैं। लूम, इस प्रोसेस को लूम बोला जाता है। ये मशीन आपका लूम है, इस इस मशीन को लूम बोला जाता है। इससे क्या होता है कि धागा को बुन कर कपड़ा में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ठीक है, क्लियर हो गया। ओके, कैसे हम लोग ये ऊन लेते हो ना, ऊन जो ऊन हमारा प्लांट से आता है, ये एनिमल से आता है, तो ऊन का बॉल लेते हो, आपको मम्मी वगैरह स्वेटर बुनती है तो बुन कर उससे कपड़ा बना देती है ना, कपड़ा बना देती है आप लोग। तो उसी तरह से क्या होता है कि धागा इसमें लगाया जाता है और इसको क्रिश क्रॉसिंग वगैरह इधर उधर करके क्रॉस कर करके इसको एक साथ क्या कर दिया जाता है, कपड़ा बना दिया। कपड़ा आपको मिल गया, अब कपड़ा से आपको शर्ट सिलवाना, पैंट सिलवाना है, सूट वगैरह, फ्रॉक वगैरह जो आपको सिलवाना है आप सिलवा सकते हो। जैसा जिस टाइप का कपड़ा आपको चाहिए उस टाइप का कपड़ा मिल जाता है। कॉटन का चाहिए कॉटन मिल जाएगा, ऊलन चाहिए ऊलन मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, नाइटिंग। नाइटिंग मतलब बुनना होता है, ठीक है। नाइटिंग मतलब ही बुनना होता है। जैसे कि ये कांटा से ऊन का कांटा वाला जो होता है ना, ये इसके थ्रू हम लोग जो बुनते हैं ऊनी कपड़ा को, तो इसी इसी प्रोसेस को हम लोग नाइटिंग बोलते हैं। हाथ से बुना जाता है। It is method by which a yarn twisted into a series of loops make the fabric cloth. ये मेथड होता है कि जो कि यार्न को, धागा को एक सीरीज़ में, सीरीज़ में लेकर चलता है ना, एक सीरीज में लेकर इसको बुना जाता है, ठीक है, लूप्स कर करके ऊपर नीचे ऊपर नीचे घुमाकर, इससे क्या होता है कि कपड़ा बन जाता है, फैब्रिक बन जाता है, ठीक है। Yarn can also be knitted together by using a special knitting machine. अब यार्न को आ, यार्न को भी नाइट किया जा सकता है एक साथ, एक स्पेशल नाइटिंग मशीन होता है, ये तो हाथ के थ्रू कर रहा है ना, एक मशीन भी होता है। अब नाइटिंग नीडल्स, नाइटिंग नीडल्स ये वाला जो दिख रहा है ना, इसको नाइटिंग नीडल्स बोलते हैं, फैब्रिक, फैब्रिक बनाने के लिए, ठीक है। जैसे कि वुलन टी शर्ट हो गया, सॉक्स हो गया, मोज़ा वगैरह हो गया, स्वेटर्स हो गया, ये सब कॉमन नाइटिंग फैब्रिक्स है, ठीक है, जो कि आप लोग हाथ से भी इसको बुना जा सकता है। ओके डियर, और कुछ कुछ मशीन से भी स्वेटर, कुछ कुछ जो आप लोग मार्केट में ख़रीदने जाते हो स्वेटर जो रहता है मार्केट से लेते हो, तो वो सब मशीन के द्वारा बुना जाता है। अब डाइंग एंड कलरिंग क्या होता है, डाइंग एंड कलरिंग, डाइंग कहने का मतलब कि डाई कर देना उसको कलर में अलग, जैसे कि आपको चाहिए कि ये कॉटन, आपका कॉटन तो नेचुरली जो आता है वो तो कोई भी कलर का हो सकता है, वाइट कलर का होगा शायद, तो अगर वाइट कलर का होगा या ब्राउन कलर का होगा तो वही कलर का हमको नहीं ना चाहिए कॉटन कपड़ा, हमको अलग अलग कपड़ा चाहिए, अलग अलग तरह का कलर का चाहिए, ठीक है। तो उसी लिए क्या किया जाता है कि कपड़ा को जब बुना जाता है, ये धा उससे कॉटन बॉल लाया जाता है, कॉटन बॉल से धागा निकाला जाता है, धागा निकालने के बाद उससे कपड़ा बनाया जाता है। अब उस कपड़ा को कौन सा कलर में उसको करना है, हर एक कलर करना चाहिए, तो उसको क्या कर देते हैं, हर एक कलर में अलग अलग डाई कर दिया जाता है, फिर उससे कपड़ा बुना जाता है, ठीक है बाबू। तो डाइंग यहाँ पे यही प्रोसेस है, अभी दिखा रहे the woven fabrics looks like a sheet. जो वुवन फैब्रिक होता है ना, जो बुना हुआ फैब्रिक, जो फैब्रिक मतलब कपड़ा, बुना हुआ कपड़ा क्या होता है कि एक शीट जैसा दिखता है इस तरह से, देखते हो ना मार्केट में जब जाते हो कपड़ा शर्ट वगैरह का लेने, तो अगर कपड़ा लेकर सिलवाते हो आप लोग स्कूल ड्रेस वगैरह भी, तो उसका इतना बड़ा गोला होता है, उसमें बड़ा सा निकालता है, तो एक शीट टाइप रहता है ना, शीट टाइप रहता है। And is treated with the chemicals to remove the any impurities of the seed particles. और फिर उसको एक केमिकल डालकर, जैसे कि अब तो बुन दिया गया कपड़ा को, बुनने के बाद वो सीट हो गया, अब उसको एक केमिकल में डाला जाता है। तो कुछ केमिकल डालते हैं हम लोग, कैसे भी घर वगैरह साफ़ करने के लिए करते हैं ना, कुछ फ्लोर वाला फ्लोर केमिकल डालते हैं जिसके थ्रू हमारा फ्लोर अच्छा रहे, फ्रेश रहे। तो उसी तरह से इन लोग के पास एक केमिकल होता है जो कि कपड़ा को जैसे बुन तो लिया तो उसमें कीड़े मकोड़े भी होंगे बुनने टाइम में, तो उसको केमिकल डालने से क्या होगा, वो बिल्कुल फ्रेश हो जाता है। उसमें जो इम्प्योरिटीज़ होंगे और सीड्स पार्टिकल, थोड़ा बहुत सीड्स भी होता है, बीज वगैरह, तो वो सब सब हट जाएगा, ठीक है। It is bleach to make the clothes appear pure white in colour. अब इसको ब्लीच किया जाता है पूरा प्योर वाइट कलर में, आ, clothes को अच्छे से ब्लीच करके। उसके बाद द फैब्रिक इज डाई, उसके बाद जो फैब्रिक है उसको डाई किया जाता है, कलर किया जाता है ब्राइट कलर के लिए। अगर वाइट है तो वाइट ही छोड़ देता है, अगर ब्राइट कलर चाहिए तो ब्राइट कलर के लिए कुछ अलग अलग जो कलर चाहिए उस कलर में उसको डुबो दिया जाता है। कुछ ऐसे केमिकल्स रहते हैं कलर में ताकि वो अच्छे से डाई हो जाता है और कलर छूटता नहीं है, ठीक है। This clothes are piece are also stitched in the different patterns to make a beautiful dress. अब यही clothes का जो कपड़ा होता है, पीस होता है, वो क्या कहते हैं, स्टिच किया जाता है, मतलब कि सिला जाता है और अलग अलग पैटर्न्स में उसको अलग अलग ड्रेस बनाया जाता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा इसके बारे में जो भी पढ़ा है। और clothes को डाई करते हैं, अलग अलग कलर्स में डाई करके अलग अलग तरह का कपड़ा बनाया जाता है, ये तो पता ही है आपको। जैसे कि यहाँ पिक्चर में आप देख रहे हो ना, इसमें डाइंग क्लोथ, क्लोथ को कैसे डाई कर रहा है, ठीक है। अब इसके बाद डाई करने के बाद जो शर्ट बनाना है, क्या पैंट बनाना है, जो भी बनवाना है बनवा सकते हो, मार्केट में फिर अवेलेबल हो जाता है। यहाँ पे आइडेंटिफाई करने के लिए बोला है तो एकदम इजी वैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो, इसको लूम है, चरखा है, ठीक है, और ये नाइटिंग नीडल्स है।
नेक्स्ट हमारा है टेकिंग केयर ऑफ clothes. अब clothes को आप टेक कैसे देखभाल कर सकते हो, जैसे कि आप clothes खरीद लिए तो कोई कोई के घर क्या होता है कि आप क्लोथ खरीदने के बाद जैसे मन तैसे रख देते हैं, तो उससे आपका कपड़ा जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इसको अच्छा रखने के लिए हमको क्या करना होगा, तो we should look after our clothes so that they last longer and look good. हम लोग को अपना कपड़ा को अच्छे से देखभाल करना चाहिए ताकि वो लंबे समय तक चले और अच्छा दिखे, ठीक है। कभी कभी देखते हो ना कलर छूट जाता है तो भद्दा दिखता, पहनने के लिए मन नहीं करता है, ठीक है। उलेन और डेलिकेट clothes, जो उलेन clothes होते हैं, उलेन clothes कहने का मतलब कि ऊनी क्लोथ जो हम लोग ठंडा के दिन में पहनते हैं, और डेलिकेट मतलब कि सॉफ्ट क्लोथ जो कि जैसे कि सिल्क वगैरह हो गया, ठीक है। जैसे यहाँ बोला कि सच एज कोट हो गया, सूट हो गया, ट्राउजर हो गया, सिल्क क्लोथ हो गया, सिल्क का कपड़ा, सिल्क का साड़ी मम्मी लोग पहनती होगी ना, तो वो सबको हम लोग को अच्छे से केयरफुली क्लीन करना चाहिए। साफ़ अगर कर रहे हो तो अच्छे से करना चाहिए, ऐसा नहीं कि उसको हम पूरा रगड़ दिए अच्छे से तो क्या हो जाएगा कि वो पूरा फट जाएगा, फट भी सकता है क्योंकि वो सब डेलिकेट होता है। और उलन clothes का भी उसमें आ, उसको हम लोग देखते हो ना नॉर्मल सरफ से हम लोग नहीं धोते, उसके लिए इजी सरफ आता है, इजी सरफ से उसको हम लोग धोते हैं। तो इजी सरफ एक ज़्यादा उसमें हार्ड केमिकल्स नहीं डाला हुआ ताकि कपड़ा पे असर ना करे ज़्यादा, उसमें बस जो इम्प्योरिटीज़ होते हैं उसको हटा दिया जाता है उसमें गंदगी को, इसलिए वो सबको अच्छे से देखभाल करना चाहिए। सेकेंड पॉइंट है clothes made from animals. जो क्लोथ एनिमल से बनता है, एनिमल्स फाइबर से बनता है, जैसे कि ऊल ऊल हो गया, सिल्क हो गया, ये सब एनिमल से आते हैं, प्लांट से नहीं आते हैं, ठीक ना। ये सब डेलिकेट फाइबर्स होते हैं, नीड अ लॉट केयर, इसको हम लोग को ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। They can be easily attacked by the insect and such moth and silver fish. देखो सिल्वर फिश और मोथ एक कीड़ा होता है जो कि कपड़ा में लग जाता है। उससे क्या होता है कि अगर उसको अच्छे से देखभाल नहीं करोगे तो कुछ दिन तक ऐसे ही रख दोगे कपड़ा को तो उसमें वो सब लग जाता है कीड़ा मकोड़ा, और आपका कपड़ा को खा जाएगा और फाड़ देगा पूरी तरह से। देखते हो ना जब भी हम लोग एक हम लोग बॉल रखते हैं उसमें, कभी भी अपने पापा मम्मी को देखना कि कहीं भी अगर कपड़ा रखें तो उसमें एक वाइट कलर का बॉल रखा जाता है, तो बॉल से क्या होता है कि वो सब कीड़े मकोड़े दूर रहते हैं और आपका कपड़ा अच्छा रहेगा। थर्ड पॉइंट में देखिए क्या है, we should never store dirty woollen and silk clothes because they can attract insect. देखो हम लोग को कभी भी डर्टी या उलन उलन clothes हो गया, सिल्क clothes हो गया, ये सबको गंदा, जैसे कि आपको लगे कि ये गंदा कपड़ा हो गया है तो उसको कभी भी गंदा कपड़ा को नहीं मतलब कि रखना चाहिए, जमा नहीं करना चाहिए। क्या होता है कि स्वेटर हम लोग का काम ख़त्म हो गया, ठंडा चला गया, अब जो जैसे बिना धोए धाए रख दिए ट्रंक में तो उसमें कीड़ा मकोड़ा लग ही जाएगा, इसलिए उसको साफ़ करके पूरी तरह से रखना चाहिए आपको, ठीक है। साफ़ करके नहीं रखोगे तो उस पर दिक्कत हो सकती है। नेक्स्ट यहाँ पे देख लो ये पॉइंट्स दिए, we should we wash clothes with water And a good detergent. अब अच्छे डिटर्जेंट से धोना चाहिए अपने कपड़े को, मतलब कि शर्फ वगैरह से, अच्छे सर्फ से धोना चाहिए, उसको अच्छे से देखभाल करना चाहिए और क्लीन अच्छा से करना चाहिए। देखो store delicate cloth with dried neem leaves, या तो देखो क्या होता है ना कि नीम का जो पत्ता होता है, नीम का पत्ता होता है, उसको सूखा पत्ता आप डाल दो कपड़ा में, जब अगर जमा रख रहे हो, जैसे कि ठंडा वाला कपड़ा रख देते हैं ना गर्मी में, तो रख रहे हो तो उसमें या तो मोथ बॉल्स ये होता है, ये वाला जो वाइट कलर का पता है ना, ये मोथ बॉल, इससे क्या होता है कि कीड़े मकोड़े दूर रहते हैं, आपको कपड़ों तक नहीं पहुँचेंगे। सो डियर, इस ये वीडियो हमारा कंप्लीट हो गया। ये एस ए वन का सिलेबस पूरा आपका कंप्लीट करवा दिए, Chapter7 तक ही आएगा, ठीक है। कोई भी स्कूल के होंगे आप लोग तो Chapter7 तक ही आएगा। अगर चैप्टर 8 तक है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम चैप्टर 8 को भी पढ़ा देंगे। और सितंबर में आप लोग का एग्ज़ाम होने वाला होगा ना, तो आपका सिलेबस चैप्टर class 4 का कंप्लीट हो गया साइंस में। मेरा पूरा वीडियो डाला हुआ है 1 टू 7 तक, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। हम इस वीडियो में सारा लिंक दे देंगे। ओके डियर, सो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिए।